Hello friends, welcome to my channel study for you. So guys, आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले जो आपका SSC CHSL का एग्ज़ाम होने वाला है 12 से 21 अक्टूबर तक, उसके टॉप मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को जो है इस वीडियो में देखने वाले हैं। और मैं आपको 100% ये गारंटी देता हूं दोस्तों कि आपके एग्ज़ाम में जो है यहाँ से प्रश्न जरूर पूछे जाएंगे, तो वीडियो को जो है लास्ट तक जरूर देखिएगा। और आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ, अभी तक आपने मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सीएचएसएल से रिलेटेड अपडेट पाने के लिए जो है चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। और बगल में ही आपको एक बेल आइकन यानी घंटे का निशान भी दिख रहा होगा, तो आप उसे भी जो है ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जो आपका पहला क्वेश्चन है यहाँ पे दोस्तों कि भारत में जो है जीटी रोड यानी ग्रैंड ट्रंक रोड का निर्माण जो है ये किसने करवाया था? तो देखिए भारत में जो है जीटी रोड का जो निर्माण करवाए थे वो शेर शाह सूरी ने करवाया था। तो ऑप्शन बी जो आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। और अगर एग्जाम में पूछा जाए दोस्तों कि G two sorry GT road की कुल लंबाई कितनी है, तो ये भी आपको याद रखना है दोस्तों कि जीटी रोड की जो कुल लंबाई है वो आपका 2700 किलोमीटर है, तो ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे दोस्तों, निम्नलिखित में से जो है किस शासक ने जो है विजय स्तंभ का निर्माण करवाया था? तो देखिए विजय सॉरी विजय स्तंभ का जो निर्माण करवाए थे वो राणा कुंभा ने करवाया था। तो ऑप्शन ए जो आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, राणा कुंभा के द्वारा जो है विजय स्तंभ की निर्माण करवाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे दोस्तों, नियाग्रा जलप्रपात जो है निम्नलिखित में से किस नदी पर स्थित है? तो देखिए ये नियाग्रा जलप्रपात जो है ये आपका सेंट लॉरेंस नदी पर जो है स्थित है। तो ऑप्शन डी जो आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर, गांधी इरविन समझौता जो है ये 5 मार्च 1931 को हुआ था, ये जो है किससे संबंधित है? तो देखिए गांधी इरविन समझौता जो है ये आपका सविनय अवज्ञा आंदोलन से संबंधित है। तो ऑप्शन बी जो आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। और अगर एग्जाम में पूछा जाए दोस्तों, अगर आपका यहाँ पे डेट ना दिया हो गांधी इरविन समझौता जो है ये कब हुआ था, तो ये भी आपको याद रखना है कि गांधी इरविन समझौता जो है ये 5 मार्च 1931 ईस्वी को हुआ था, तो ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे दोस्तों, भीमबेटका निम्नलिखित में से जो है किसके लिए प्रसिद्ध है? तो देखिए भीमबेटका जो है ये आपका गुफाओं के शैल चित्र के लिए जो है प्रसिद्ध है। तो ऑप्शन ए जो आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। और आपको अगर एग्जाम में पूछा जाए दोस्तों कि भीमबेटका की जो गुफाएं हैं वो कहाँ पर स्थित है, मतलब कि कौन से राज्य में स्थित है, तो देखिए भीमबेटका की जो गुफाएं हैं ये आपका मध्य प्रदेश राज्य में स्थित है। ठीक है, तो एमपी जो आपका फिर राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे दोस्तों, निम्नलिखित में से जो है कौन विश्व के सर्वाधिक गहरी झील है? तो आपका जो सर्वाधिक विश्व का जो सर्वाधिक गहरी झील है वो बैकाल झील है। तो ऑप्शन बी जो आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे दोस्तों, पृथ्वी पर सबसे अधिक मात्रा में जो है कौन सी धातु तत्व पाई जाती है? तो देखिए पृथ्वी पर जो सबसे अधिक मात्रा में जो धातु तत्व पाई जाती है वो एल्यूमिनियम तत्व पाया जाता है। तो ऑप्शन डी जो आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे दोस्तों, सबसे हल्का तत्व जो है निम्नलिखित में से कौन सा है? तो देखिए सबसे हल्का तत्व जो होता है वो आपका हाइड्रोजन होता है। तो हाइड्रोजन जो है आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। और अगर एग्जाम में पूछा जाए दोस्तों कि सबसे भारी तत्व कौन सा होता है, तो ये भी आपको याद रखना है कि सबसे भारी तत्व जो होता है वो ऑस्मियम होता है। तो ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे दोस्तों, आधुनिक आवर्त सारणी का जो प्रतिपादन ये किसने किया था? तो देखिए आधुनिक आवर्त सारणी का जो प्रतिपादन किए थे ये मोस्ले के द्वारा किया गया था। तो ऑप्शन डी जो आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दोस्तों क्वेश्चन नंबर टेन, भारत में रुपये का जो अवमूल्यन जो है ये पहली बार किस वर्ष किया गया था? तो देखिए भारत भारत में जो है रुपये का अवमूल्यन किया गया था ये पहली बार आपका उन्नीस सौ उनचास में इसका अवमूल्यन किया गया था। तो ऑप्शन ए जो आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे दोस्तों, फेडरल रिजर्व बैंक जो है ये किस देश का केंद्रीय बैंक है? तो देखिए फेडरल रिजर्व बैंक जो है ये आपका संयुक्त राज्य अमेरिका का जो है केंद्रीय बैंक है। तो ऑप्शन डी जो आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। एक बात और दोस्तों कि अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ वीडियो को जो है लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा दोस्तों, क्योंकि आप लोग वीडियो पूरा देख लेते हैं पर वीडियो को लाइक नहीं करते हैं। मैं आपके लिए इतनी मेहनत करता हूँ दोस्तों, तो एक लाइक तो आपका करना बनता है। और आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ दोस्तों कि मैं आपके लिए इतनी मेहनत करता हूँ तो चैनल को सब्सक्राइब करके जो है बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा, क्योंकि मैं आपको डेली ऐसे वीडियो जो है प्रोवाइड करता रहूँगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे दोस्तों, दांडी यात्रा में जो है गांधी जी ने कितनी दूरी तय करके जो है नमक कानून का विरोध किया था? तो देखिए दांडी यात्रा में जो है गांधी जी ने 385 किलोमीटर दूरी तय करके जो है नमक कानून का विरोध किया था। तो ऑप्शन बी जो आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। और अगर एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाए दोस्तों कि दांडी यात्रा की शुरुआत कब हुई थी, तो ये भी आपको याद रखना है कि दांडी यात्रा की जो शुरुआत हुई थी वो 12 मार्च 1930 ईस्वी को दांडी यात्रा की शुरुआत की गई थी। तो ये भी जो आपको याद रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे दोस्तों, भारत में जो है ईस्ट इंडिया कंपनी का पहला गवर्नर जनरल कौन था? तो देखिए भारत में जो है ईस्ट इंडिया कंपनी का जो पहला गवर्नर जनरल था ये वारेन हेस्टिंग था। तो ऑप्शन सी जो आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे दोस्तों क्वेश्चन नंबर 14, भारत के लिए जो है समुद्री मार्गों की खोज जो है ये किसने की थी? तो देखिए भारत के लिए जो है समुद्री मार्गों की जो खोज किए थे ये वास्को डिगामा ने किया था। तो ऑप्शन बी जो आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे दोस्तों, भारत में जो है 1612 ईस्वी में अंग्रेजों ने अपनी पहली फैक्ट्री जो है ये कहाँ पर स्थापित किया था? तो देखिए भारत में जो है 1612 ईस्वी में अंग्रेजों ने अपनी जो पहली फैक्ट्री स्थापित किया था ये सूरत में किया था। तो ऑप्शन डी जो आपका यहाँ पे सूरत राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे दोस्तों क्वेश्चन नंबर 16, गांधी जी ने जो है किस कानून को काला कानून कहा था? तो देखिए गांधी जी ने जो है रोलेट एक्ट को जो है काला कानून कहा था। तो ऑप्शन ए जो आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। और एग्जाम में एक क्वेश्चन यहाँ से और पूछा जाता है दोस्तों कि रोलेट एक्ट जो है ये कब पारित हुआ था? तो रोलेट एक्ट जो है ये आपका 1919 ईस्वी में जो है पारित हुआ था। तो ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे दोस्तों, सागरीय जल में जो है सर्वाधिक मात्रा में कौन सा लवण पाया जाता है? तो देखिए सागरीय जल में जो है सबसे अधिक मात्रा में जो लवण पाया जाता है ये सोडियम क्लोराइड पाया जाता है। तो ऑप्शन डी जो आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे दोस्तों, धान का खैरा रोग जो है ये किस तत्व की कमी के कारण होता है? तो देखिए धान का जो खैरा रोग होता है ये जस्ता तत्व की कमी के कारण होता है। तो ऑप्शन बी जो आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे दोस्तों, हरी पत्तियों का पौधा जो है लाल रोशनी में रखने पर जो है ये किस रंग का दिखाई देता है? तो देखिए हरी पत्तियों का पौधा जो है लाल रोशनी में अगर रखने पर जो है ये काला रंग का दिखाई देता है। तो ऑप्शन सी जो आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे दोस्तों, सूखा बर्फ जो है निम्नलिखित में से किसका ठोस रूप है? तो देखिए सूखा बर्फ जो होता है वो कार्बन डाइऑक्साइड का जो है ठोस रूप होता है। तो ऑप्शन ए जो आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे दोस्तों, भारत, अ, भारत का जो है प्रथम मुख्य चुनाव आयुक्त कौन थे? तो देखिए भारत का जो प्रथम मुख्य चुनाव आयुक्त थे ये सुकुमार सेन थे। तो ऑप्शन बी जो आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। और वर्तमान में अगर बात करें दोस्तों कि वर्तमान में मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है, तो सुनील अरोड़ा है। तो ये भी आपको याद रखना है क्योंकि यहाँ से भी जो है क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वर्तमान में कौन क्या है। तो आपको याद रखना है कि वर्तमान में मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है, तो सुनील अरोड़ा है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे दोस्तों, पौधे की लंबाई में जो है वृद्धि के लिए निम्नलिखित में से क्या आवश्यक नहीं है? तो देखिए पौधे की लंबाई में वृद्धि के लिए जो है सोडियम आवश्यक नहीं है, तो ऑप्शन ए जो आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। बाकी सब जो है कैल्शियम, नाइट्रोजन और फास्फोरस जो है ये पौधे की लंबाई की वृद्धि के लिए जो है आवश्यक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे दोस्तों, हरित बाली रोग जो है निम्नलिखित में से किस फसल से संबंधित है? तो हरित बाली रोग जो है ये आपका बाजरा फसल से संबंधित है, तो ऑप्शन सी जो आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे दोस्तों, भारतीय रिजर्व बैंक यानी आरबीआई का जो राष्ट्रीयकरण है ये किस वर्ष हुआ था? तो देखिए आरबीआई का जो राष्ट्रीयकरण हुआ था ये उन्नीस सौ उनचास में हुआ था, तो ऑप्शन बी जो आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे दोस्तों कि पीतल में जो है निम्नलिखित में से कौन सी धातु होती है? तो देखिए पीतल में जो आपका निम्नलिखित में से तांबा और जस्ता धातु होता है, तो ऑप्शन सी जो आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे दोस्तों, मुद्रा आपूर्ति निम्नलिखित में से जो है किसके द्वारा नियंत्रित की जाती है? तो देखिए मुद्रा आपूर्ति जो है ये आरबीआई के द्वारा नियंत्रित की जाती है, तो ऑप्शन बी जो आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे दोस्तों, चार मीनार का निर्माण जो है निम्नलिखित में से किसने करवाया था? तो देखिए चार मीनार का जो निर्माण करवाया था ये कुली कुतुब शाह ने करवाया था, तो ऑप्शन ए जो आपका यहाँ पे कुली कुतुब शाह राइट आंसर हो जाएगा। और आपको कमेंट बॉक्स में जवाब देना है दोस्तों कि ये चार मीनार जो है ये कौन से राज्य में स्थित है, तो ये आपको जो है कमेंट बॉक्स में जवाब देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे दोस्तों, भारत में जो है खारे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है? तो देखिए भारत में जो खारे पानी की सबसे बड़ी झील है ये चिल्का झील है, तो ऑप्शन बी जो आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। और अगर एग्जाम में पूछा जाए दोस्तों कि भारत में जो है मीठे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है, तो भारत में जो है मीठे पानी की जो सबसे बड़ी झील है वो उलर झील है, तो ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे दोस्तों, विश्व रक्तदान दिवस जो है ये कब मनाया जाता है? तो देखिए विश्व रक्तदान दिवस जो है ये आपका 14 जून को मनाया जाता है, तो ऑप्शन सी जो आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। और एक क्वेश्चन यहाँ से और भी पूछा जाता है दोस्तों कि विश्व मलेरिया दिवस जो है ये कब मनाया जाता है? तो ये भी आपको याद रखना है कि विश्व मलेरिया दिवस जो है ये 25 अप्रैल को मनाया जाता है, तो ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे दोस्तों, विश्व शांति सूचकांक 2019 में जो है भारत कौन से स्थान पर रहा है? तो ये आपको जो है कमेंट बॉक्स में जवाब देना है दोस्तों। मैं भी देखना चाहता हूँ कि आप मेरी वीडियो जो है पूरा देखते हैं या नहीं, ठीक है। तो विश्व शांति सूचकांक में जो है 2019 में भारत कौन से स्थान पर है, ये आपको कमेंट बॉक्स में जवाब देना है। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो दोस्तों तो वीडियो को जो है लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और रिक्वेस्ट करता हूं दोस्तों कि अभी तक आपने मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे आपको जो है एक रेड कलर का बटन दिख रहा होगा, आप उसे ज़रूर दबा लीजिएगा। और बगल में आपको जो है बेल आइकन का भी बटन दिख रहा होगा, तो आप उसे भी जो है ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक thank you, all the best.